Hello friends, welcome to college की study. हिंदी की हमारी थर्ड चैप्टर है हमारा शब्द विचार। शब्द विचार में शब्द के भेद कितने होते हैं? तो शब्द के चार भेद होते हैं। कौन कौन से? सबसे पहला रचना के आधार पर, दूसरा अर्थ के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर, रूपांतर के आधार पर। शब्दों को चार भागों में बांटा गया है। तो सबसे पहला है रचना के आधार पर। रचना के आधार पर ये तीन तरह के होते हैं। सबसे पहला रूढ़, यौगिक, योग रूढ़। तो ये तीन तरह के हैं रचना के आधार पर। अब रूढ़ शब्द क्या होते हैं? जैसे पानी, हाथ, इस तरह के जो शब्द होते हैं वो होते हैं रूढ़ शब्द। अब आते हैं यौगिक। यौगिक क्या होते हैं? जैसे विद्यालय। अब विद्यालय दो शब्दों से बना है, विद्या प्लस आलय। और जैसे रामायण, राम प्लस आयण, तो इस तरह के शब्द होते हैं हमारे यौगिक। और योग रूढ़ क्या होते हैं? जैसे लंबोदर। तो लंबोदर जो मतलब है वो है गणेश जी, तो इसका अर्थ पूरा बदल जाता है। जैसे दिनकर, दिनकर क्या, दिनकर होता है सूर्य। तो इस तरह के वर्ड होते हैं ये रचना के आधार पर तीन तरह के होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट आता है हमारा अर्थ के आधार पर। अर्थ के आधार पर होते हैं ये दो तरह के। तो सबसे पहला सार्थक शब्द। सार्थक शब्द कौन से होते हैं? जैसे पुस्तक, मेज, इस तरह के शब्द। अगला है निरर्थक शब्द। निरर्थक जैसे जिनका अर्थ पता नहीं होता, जैसे बल, फग और तग, इस तरह के शब्दों का मतलब अर्थ नहीं निकलता कुछ, तो ये होते हैं निरर्थक शब्द। सार्थक जिनका शुद्ध रूप होता है यानी अर्थ होता है, वो होते हैं सार्थक शब्द, और दूसरे होते हैं निरर्थक शब्द। अर्थ के आधार पर दो तरह के होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा उत्पत्ति के आधार पर। उत्पत्ति के आधार पर शब्द होते हैं पांच तरह के। कौन कौन से हैं? सबसे पहले आता तत्सम, दूसरा है तद्भव, तीसरा है देशज, चौथा है विदेशज, पांचवा है शंकर। तो तत्सम शब्द क्या होते हैं? तत्सम होते हैं जैसे पुस्तक, वर्षा, अग्नि, इस तरह के जो शब्द हैं वो होते हैं तत्सम। और तद्भव होते हैं जैसे आग, पिता, भाई, और इस तरह के शब्द होते हैं ये तद्भव। अब आते हैं देशज शब्द। देशज शब्द कौन से होते हैं? जैसे पैंट, लोटा, डिबिया, पगड़ी या पैंट, इस तरह के जो शब्द होते हैं वो होते हैं देशज शब्द। अब आते हैं फोर्थ नंबर विदेशज। विदेशज कौन से होते हैं? आईना, चेहरा, मुर्दा, मुफ्त, सौदागर, कबूतर, जोश, इस तरह के जो शब्द होते हैं ये होते हैं हमारे विदेशज शब्द। और नेक्स्ट आते हैं हमारे संकर शब्द। संकर होते हैं जैसे रेलगाड़ी, एक इसमें इंग्लिश का वर्ड होता है संकर में और एक होता है हिंदी का। जैसे रेल इंग्लिश का वर्ड है और गाड़ी हिंदी का, रेलगाड़ी। परीक्षा बोर्ड, परीक्षा हिंदी का शब्द है और बोर्ड इंग्लिश का है। लाठी चार्ज, लाठी हिंदी का शब्द है, चार्ज इंग्लिश का है। तो इस तरह के शब्द होते हैं ये उत्पत्ति के आधार पर पांच तरह के होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट आता है हमारा रूपांतर के आधार पर। रूपांतर के आधार पर होते हैं शब्द दो तरह के, कौन कौन से? विकारी शब्द और अविकारी शब्द। विकारी शब्द कौन से होते हैं? जैसे लड़का, अच्छा, इस तरह के जो शब्द होते हैं वो होते हैं विकारी शब्द। और अविकारी शब्द कौन से होते हैं? आज, यहाँ, वहाँ, कहाँ, इस तरह के जो शब्द होते हैं वो होते हैं अविकारी शब्द। तो ये थे हमारे शब्द के प्रकार, शब्द रचना। अब इसकी जो हमने थ्योरी पढ़ी है उसके क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो चलिए क्वेश्चन करना शुरू करते हैं हम। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में कौन सा रचना की दृष्टि से शब्द का भेद नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है विदेशज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हंसी का तत्सम शब्द क्या है? तो हंसी का तत्सम शब्द क्या है? हास्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्पत्ति की दृष्टि से कौन सा शब्द का भेद नहीं है? ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है तद्धित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोधूम का तद्भव है? तो ऑप्शन इसका ए करेक्ट आंसर है गेहूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में योगरूढ़ शब्द कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है चक्रपाणि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम शब्द है? तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है आम्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव शब्द है? तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है ये सभी, यानी कौआ, कुत्ता, कोयल, ये सारे के सारे तद्भव शब्द हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंख शब्द का तत्सम स्वरूप बताइए। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है अक्षी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साखी शब्द का तत्सम रूप है? तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है साक्षी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द योगरूढ़ है? तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है लंबोदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा तत्सम शब्द है? तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है प्रस्ताव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन रूढ़ शब्द का उदाहरण है? तो ऑप्शन नंबर बी का करेक्ट आंसर हो जाएगा जल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धर्मशाला रचना के आधार पर किस शब्द भेद में आता है? तो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर है यौगिक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द देशज नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है पुष्कर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन देशज है? तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदमी कैसा शब्द है? तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है विदेशी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक तत्सम शब्द है? तो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर है चंद्रमा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्नि में कौन एक तद्भव शब्द है? तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन संकर शब्द है? तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है रेलगाड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द तत्सम है? तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है पाषाण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिक्शा किस भाषा का शब्द है जो हिंदी में प्रचलित है? तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है जापानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रात्रि का तद्भव रूप क्या होता है? तो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर है रात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपूर शब्द है, तो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर है तद्भव। नेक्स्ट है, डंडा शब्द है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है देशज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन तत्सम शब्द नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है पत्थर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सींग कैसा शब्द है? तो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर है तद्भव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुकरण शब्द है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है तत्सम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन शब्द यौगिक है? तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है पाठशाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योगदान कैसा शब्द है? तो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर है यौगिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा शब्द तद्भव है? तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है घर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन शब्द तत्सम नहीं है? तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है आम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध तत्सम शब्द का तद्भव रूप क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर है दूध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धरित्री का तद्भव रूप क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है धरती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेती किस शब्द का तद्भव रूपांतरण है? तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है कृषि का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावरोटी कैसा शब्द है? तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है संकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजियत कैसा शब्द है? तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा संकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंदर किस प्रकार का शब्द है? तो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर है अर्ध तत्सम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुरलीधर किस प्रकार का शब्द है? तो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर है योगरूढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुपात्र किस प्रकार का शब्द है? तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है यौगिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, रूढ़ शब्दों की कोई व्युत्पत्ति नहीं होती। ये इसका गलत हो जाएगा, मतलब आंसर सही है या कथन गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेल यात्रा शब्द निम्नलिखित में से कैसा शब्द है? तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा शंकर शब्द। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल किस भाषा का शब्द है? तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा तुर्की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शब्द हिंदी का अपना तद्भव रूप नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दशानन निम्नलिखित में कौन सा शब्द है? तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा योगरूढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन देशज शब्द है? तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है जूता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबूतर किस भाषा का मूल शब्द है? तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट हो जाएगा फारसी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाश किस भाषा का मूल शब्द है? तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा तुर्की का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन देशज शब्द नहीं है? तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा चरखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुष्प तत्सम शब्द के लिए हिंदी में तद्भव शब्द क्या है? तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा फूल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्पत्ति की दृष्टि से शब्दों का भेद निम्न में से कौन नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है योग रूढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जवाहर किस भाषा का मूल शब्द है? तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा अरबी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योग रूढ़ वैसे शब्द हैं जो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है सामान्य अर्थ को छोड़ विशेष अर्थ देते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमल कैसा शब्द है? जाएगा यौगिक। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेयरमैन शब्द है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है विदेशज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तद्भव शब्द की उत्पत्ति हुई है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है संस्कृत से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी में किस विदेशी भाषा के शब्द नहीं मिलते? तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा स्वाजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध वाला रचना की दृष्टि से है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है यौगिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में संकर शब्द है, तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर है परीक्षा हॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में कौन एक पुर्तगाली भाषा का शब्द है? तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा पिस्तौल। फ्रेंड्स, ये थे हमारे थर्ड चैप्टर शब्द विचार के क्वेश्चन। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फोर्थ चैप्टर के साथ। Thanks for watching this video.